शिमला कालीबाड़ी हॉल में प्रदेश के विभिन्न जन संगठनों द्वारा नशा मिटाओ, हिमाचल बचाओ विषय पर एक राज्य स्तरीय अधिवेशन का आयोजन किया गया। इस अवसर पर हिमाचल प्रदेश पुलिस विभाग के महानिदेशक सीताराम मरड़ी मुख्य रूप से पधारे और उपस्थित लोगों को नशों के दुष्प्रभाव और इससे बचने के बारे में जानकारी दी। पुलिस महानिदेशक एस आर मरड़ी ने बताया कि आज के समय में नशा एक बहुत ही भयानक समस्या के रूप में सामने आ रहा है और हिमाचल प्रदेश में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान के आंकड़ों के मुताबिक अभी तक एक दशमलव सात प्रतिशत लोग अफीम के नशे के आदी है। उन्होंने इस सम्मेलन को आयोजित करवाने के लिए आयोजकों की सराहना की। एस आर मरड़ी ने बताया कि हिमाचल प्रदेश पुलिस विभाग द्वारा प्रदेश में नशे के प्रचलन को खत्म करने के लिए ड्रग फ्री हिमाचल नाम से एक ऐप तैयार की गई है, जो कि पूरे देश में अपनी तरह का एक पहला प्रयास है और कोई भी व्यक्ति इस ऐप के माध्यम से अपने क्षेत्र या प्रदेश में कहीं भी नशों का व्यापार करने वाले लोगों और अन्य तरह के अपराधों के बारे में पुलिस विभाग को बगैर अपनी पहचान बताए जानकारी दे सकते हैं। पुलिस द्वारा इस पर कार्रवाई करके नशों के व्यापार में शामिल लोगों को गिरफ्तार किया जाता है। उन्होंने लोगों से ज्यादा से ज्यादा संख्या में इस ऐप के माध्यम से नशों से जुड़े लोगों के बारे में जानकारी देने की अपील की, ताकि हिमाचल प्रदेश से नशे की बुराई को जड़ से खत्म किया जा सके।
ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट मुद्दा है और हिमाचल में 1.7 परसेंट जो है वो ओपीएम एडिक्ट हुए हैं जो एम्स के सर्वे के मुताबिक। मुझे ये बहुत खुशी की बात है कि कुलदीप तंवर जी ने जो समाज के अलग अलग वर्ग को इकट्ठा किया यहाँ पे और विधायक श्री राकेश सिंघा जी भी मौजूद है और लोग उत्सुक है कि ये जो ड्रग मैनेस है इसको ख़त्म करने के लिए। तो मैंने उनको विस्तृत रूप से बताया कि पुलिस क्या क्या कदम उठा रही है और इसके साथ भी मैंने उनसे अनुरोध किया लोगों से कि जो हमारा ड्रग्स फ्री हिमाचल ऐप है, इसको यूज़ करिए। इस पे पुलिस को कभी पता नहीं लगेगा कि जो सूचना देने वाला कौन है, लेकिन कौन बेचता है, कौन एडिक्ट है, इसके बारे में सूचना पुलिस को दे सकते हैं। लोगों में आमतौर पे डर इस बात का है कि किसी एफआईआर में उनका नाम ना लिया जाए या उनको विटनेस ना साइट किया जाए। अगर drug free Himachal app download करना है, करते हैं तो आप अगर चाहे तो अपना मोबाइल नंबर दे सकते हैं, नहीं चाहे तो न ना दे सकते। लेकिन पुलिस को किसी भी आ, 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 किसी को भी इस आप आपके बारे में पता नहीं लगेगा और आपको एफआईआर में साइट करना या विटनेस साइट करने की सवाल ही नहीं है और ड्रग्स के खिलाफ पुलिस अपने आप कार्रवाई करेगी।
और इसको हाँ बाकी स्टेटों ने भी अप्रिशिएट किया। अब उत्तराखंड से एक सीनियर ऑफिसर आके इसका सारा डिटेल नोट करके उत्तराखंड में इसको लागू किया गया। जब हम गुजरात में एग्जीबिशन में रखा है तो काफ़ी स्टेट के ऑफिसरों ने इसको नोट किया है। इसमें सिर्फ ड्रग के बारे में नहीं, अगर किसी भी जुर्म ऑफेंस के बारे में आप पुलिस को सूचना दे सकते हैं, पुलिस को कभी नहीं पता लगेगा कि किसने सूचना दी है। और दूसरा मैंने ये भी कहा है कि जो विक्टिम्स है, जो एडिक्ट्स है, उनके बारे में सूचना दे, उनको हम अक्यूज नहीं बनाएंगे। हम एडिक्ट्स के प्रति हमारी हमदर्दी है, हम उनको डी एडिक्शन सेंटर में ले जाएंगे या रिहैब सेंटर में ले जाएंगे, जो भी आवश्यकता है कार्रवाई की वो करेंगे इसी का पर्पस के लिए। और दूसरा, अगर वो एडिक्ट बेचता है और एक बेचने का प्रोफेशन बना है, तब तो हम कार्रवाई करेंगे, लेकिन फिर भी उसके लिए हम हमदर्दी दिखाएंगे। तो लोगों को ड्रग फ्री हिमाचल ऐप का बारे में ज़्यादा पता नहीं था। मैंने कहा कि, कि ये पूरे देश में हमने सबसे पहले लागू किया और कोई भी खुल के समाज में हर तरह का क्राइम के बारे में पुलिस को सूचना दे सकता है। हमारा फेसबुक में भी ड्रग फ्री हिमाचल ऐप के बारे में हमने बताया है। और बाकी हमने जो और कदम उठाया, जैसे नशा निवारण समिति, पंचायत लेवल में नशा निवारण समिति और जो सेलिब्रिटी कैंपेन, ये सारी चीज़ें हमने एक्सप्लेन की। डिस्ट्रक्शन में हम क्या क्या कदम उठाते हैं, कितने सीजर करते हैं, कितने अरेस्ट करते हैं और किस किस्म का ड्रग्स बेचा जाता है, ये जानकारी भी दी है। और लोगों ने, मुझे उम्मीद है कि आने वाले दिनों में लोग सक्रिय रूप से पुलिस की सहायता करेंगे और इस मेनेस को हम कंटेन करने में कामयाब रहेंगे। धन्यवाद।
कार्यक्रम के आयोजक कुलदीप तंवर ने बताया कि आज के समय में नशा एक खतरनाक समस्या के रूप में हमारे समाज के सामने पेश आ रहा है और गंभीर विषय पर चर्चा करने के लिए इस सम्मेलन का आयोजन किया गया है, ताकि हम सब मिलकर हमारे समाज में फैल रही इस नशे की प्रवृत्ति पर काबू पा सके और पूरे प्रदेश में इसके खिलाफ एक जन जागरण अभियान चला सके। उन्होंने बताया कि इस विषय पर आज नशा मिटाओ, हिमाचल बचाओ मंच का भी गठन किया गया है, जो कि आने वाले समय में सरकार को भी जरूरी सुझाव देगा और इस विषय पर सभी संबंधित विभागों के बीच आपसी तालमेल बिठाने पर जोर देगा।
आज कालीबाड़ी हॉल में हिमाचल प्रदेश के विभिन्न जन आंदोलन और जन संगठनों ने मिल करके एक राज्य स्तरीय अधिवेशन का आयोजन किया है, जिसमें छात्र, नौजवान, महिलाएं, दलित, working class, employees associations, pensioners association, Jan Vigyan आंदोलन, किसान आंदोलन, उन सब के जुड़े हुए प्रतिनिधि यहाँ पर सब इकट्ठे हुए हैं। और इसका सबसे बड़ा उद्देश्य है कि आज एक मंच का लॉन्च किया गया है जिसका नाम है नशा नशा मिटाओ, हिमाचल बचाओ। और इसका जो फोकस है कि किस तरह हम नौजवानों को और जो हमारे खास तौर पे जो हमारी भावी जनरेशन है, उन्हें हम बचा सकते हैं। और उसमें जो अभी सरकार के और विभिन्न संगठनों के जो प्रयास है, हमारी समझ ऐसी है कि उसमें अभी काफ़ी गैप्स है। इसमें जिस समय तक एक हिमाचल प्रदेश में एक जन आंदोलन, एक सामाजिक आंदोलन अगर पैदा नहीं होगा, जमीनी स्तर के ऊपर जब लोग इसका विरोध नहीं करेंगे, लोग इकट्ठी कमेटी बनाकर, कम्युनिटी पुलिसिंग कर कर, पीपल रेजिस्टेंस जिस समय तक शुरू नहीं होगी, तब तक शायद ये नशा अपने आप में नहीं रुक पाएगा। सरकार के जो भी प्रयास हैं उसकी हम अप्रिशिएट करते हैं, पर उसके अंदर हम ये समझते हैं कि इसमें अभी बहुत ज़्यादा गैप्स हैं। इसमें एक राज्य स्तर के ऊपर कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाते हुए इसके बाद इस तरह के जो अधिवेशन है वो जिला स्तर के ऊपर, उसके बाद ब्लॉक और सब डिवीजन और धीरे धीरे करके इन्हें पंचायत और गांव तक ले जाया जाएगा। इस उद्देश्य के साथ इस अधिवेशन को आज यहाँ रखा गया है। इसमें जो समझ बनी है कि सरकार के जो चार मुख्य विभाग हैं, जिसमें पुलिस विभाग है, सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट है, हेल्थ डिपार्टमेंट है और एजुकेशन डिपार्टमेंट है, उनका जो रोल है उसके अंदर भी काफ़ी गैप्स हैं और कोऑर्डिनेशन नहीं है। आने वाले समय में इस संग, इस मंच के माध्यम से सरकार के बीच में एक एडवोकेसी भी की जाएगी कि जिस तरह हिमाचल प्रदेश में साक्षरता अभियान के अंदर, बेटी बचाओ अभियान के अंदर, खेती बचाओ अभियान के अंदर भी सरकारी और गैर सरकारी सारे प्रयासों को इकट्ठा किया गया था और ऐसी समझ बनती है कि किसी भी कार्यक्रम की सफलता के लिए एक राजनीतिक इच्छा शक्ति को पैदा करना पड़ेगा और उसमें एक एडमिनिस्ट्रेटिव सपोर्ट भी हो और जनता की भागीदारी हो, तब कहीं इसमें सफलता मिल सकती है। हमें पूरी उम्मीद है कि जिस स्तर पर इसमें अब जन संगठनों ने भाग लिया है कि वो इसको हिमाचल प्रदेश में जमीनी स्तर पर इस समस्या के निवारण के लिए मिल करके सरकार के साथ भी और अन्य संगठनों के साथ मिलकर प्रयास करेंगे। धन्यवाद।